सुनो सुनो रे सुनो सुनो, Testbook सुपर कोचिंग लाया है हॉट डील सेल। जी हां, इस 13 और 14 मार्च को Testbook लेके आया है आपके लिए सभी Testbook सुपर कोचिंग पर अप टू 90% ऑफ और प्लस 33% एक्स्ट्रा वैलिडिटी और फ्री Testbook पास। तो अगर आप SSC bank, LIC, teaching, engineering, state PSC, UPSC और डिफेंस जैसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो अभी जाइए और इस ऑफर का लाभ उठाइए। तो प्रिपरेशन शुरू कीजिए, आपके बचत का ध्यान हम रखेंगे सिर्फ और सिर्फ Testbook सुपर को।
हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव Testbook सुपर कोचिंग पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, जहां पर हम करने जा रहे हैं SSC CGL के जीके पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे इंपॉर्टेंट सवाल और वो भी दोस्तों प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन इसलिए हम लोग कर रहे हैं दोस्तों क्योंकि आपको इससे पता चलेगा कि किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, क्या लेवल होता है, ठीक है, क्या फॉर्मेट होता है, वो यहाँ पर सारी चीजें समझ में आएंगी। तो चलिए दोस्तों सभी को भर भर के गुड इवनिंग और फटाफट से एक बार जल्दी से सभी लोग शेयर कर देंगे। यस, लोकेश, मीनू, अजय, हर्षिता, बलजीत, नेहा, सभी को गुड इवनिंग। तो स्टार्ट करेंगे हम लोग मोटिवेशनल कोट के साथ और आज का मोटिवेशनल कोट है, कोई काम कितना भी कठोर क्यों ना हो, जिद और दृढ़ विश्वास से जरूर पूरा किया जा सकता है। सीधी सी बात है, अगर अपने अंदर कॉन्फिडेंस है, दृढ़ है, कॉन्फिडेंस है, भरोसा है खुद पे, बिलीफ है, तो आप दोस्तों फाइट करके अपने उस लक्ष्य को पा सकते हो जिसके लिए आपने सपने देखे, राइट। इसलिए हम लोग यहाँ पर क्या मिलते हैं, मंडे टू फ्राइडे शाम को 4 से 5 बजे, जहां पर आप मेरे साथ जुड़ सकते हो और कर सकते हो सीजीएल के सवाल। चलिए इसको स्टार्ट करते हैं और सभी लोग फटाफट से क्या करेंगे, यस टाइप करेंगे, जिससे मुझे ये पता चल जाए कि मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है। और भाई साहब पूछ रहे हैं आर यू गाइज रेडी, अगर रेडी हैं तो फटाफट से जल्दी से यस यस टाइप कर देंगे। तो यहां पर यस यस आ चुका है। तो बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन के साथ और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। दोस्तों यहाँ पे पूछा जा रहा है which of the following revolt was led by Kanhu and यहाँ पे सिद्धू। दोस्तों निम्नलिखित में से किस विद्रोह का नेतृत्व कान्हू और सिद्धू ने किया था? Bhil revolt, Khasi revolt, Munda revolt या फिर संथल रिवोल्ट। जल्दी से बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा फटाफट से। यहाँ पे कह रहे हैं सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर 1, कुछ लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर 4, ठीक है। तो जितने लोग यहां पर ऑप्शन नंबर डी कह रहे हैं, ठीक है, यहां पे दोस्तों खासी रिवोल्ट नहीं होगा, यहां पे करेक्ट आंसर होगा option number D, Santhal revolt होगा यहां पे करेक्ट आंसर, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, संथल रिवोल्ट हो जाएगा। अच्छा, इस रिवोल्ट की शुरुआत कब हुई थी ये पूछा जा सकता है, तो 30 जनवरी 1855 में। कब हुई थी दोस्तों? 30 जनवरी अठारह पचपन में इसकी शुरुआत हुई थी। कहाँ पर शुरुआत हुई थी? मेनली इसको झारखंड में दोस्तों शुरुआत हुई थी, झारखंड, ठीक है, कहाँ पे? झारखंड में। किसके विद्रोह दोस्तों इसको कि, आ, किस किसके लिए किया गया था? तो जमींदार अपोज टू जमीन टू अपोज the जमींदारी सिस्टम। किसको? जमींदारी सिस्टम को अपोज करने के लिए, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए, और संथल दोस्तों एक ट्राइब भी है, संथल जो है आपको झारखंड में एक ट्राइब मिलेगी, जनजाति मिलेगी, ये भी आपको याद रखना है। संथल, मुंडा, ओहियो, ठीक है, ये सारी ट्राइब्स हैं आपको झारखंड में देखने को मिलती हैं। अगला question, in 1526 the battle of Panipat was fought between dash. दोस्तों 1526 में पानीपत का युद्ध जो है किसके बीच में लड़ा गया था? बाबर और राणा सांगा, अकबर और हेमू, हुमायूं एंड शेर खान और बाबर एंड इब्राहिम लोधी। किसके बीच में लड़ा गया था? यहां पर फोर फोर कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? Very good Saubhagya, Anoop, Swati, Younis, correct answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। 1526 में दोस्तों प्रथम पानीपत का युद्ध हुआ था, बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच में विजय प्राप्त हुई थी बाबर को, ठीक है। अब देखिए बाबर और राणा सांगा के बीच में कौन सा युद्ध हुआ था? तो 1527 में हुआ था। 1527 में कौन सा दोस्तों? खनवा का युद्ध, बैटल ऑफ खनवा इसको कहा जाता है, ठीक है, याद रखेंगे। अकबर और हेमू के बीच में कौन सी लड़ाई हुई थी? इसको कहा जाता है सेकंड बैटल ऑफ पानीपत। क्या कहते हैं हम लोग? सेकंड बैटल ऑफ पानीपत में अकबर और हेमू के बीच में लड़ाई हुई थी। और ये कब हुआ था? 1556 में, 1556 में हुआ था, ये आपको ध्यान रखना है। हुमायूं और शेर खां के बीच में दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे, तो अगर हुमायूं और शेर खां के बीच में कौन सी लड़ाई हुई थी? पंद्रह सौ उनतालीस, फिफ्टीन थर्टी नाइन में और 1540 में दो युद्ध हुए थे। एक हुआ था बैटल ऑफ चौसा जो कि पंद्रह सौ उनतालीस में हुआ था, और 1540 में बैटल ऑफ कन्नौज हुआ था, और दोनों ही युद्ध में हुमायूं जीता था। कौन जीता था? हुमायूं जीता था, ये आपको याद रखना है। बाबर की अगर हम लड़ाइयों की बात करते हैं तो 1526 में बाबर ने लड़ा, 1527 में भी लड़ा, ये 1526, ये 1527। 1528 में भी लड़ाई लड़ा था, जिसको हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों? चंदेरी का युद्ध कहते हैं। क्या कहते हैं? चंदेरी का युद्ध। किसके किसके बीच में हुआ था? बाबर, ठीक है, बाबर और मेदिनी के बीच में। किसके? राजा मेदिनी के बीच में हुई थी लड़ाई, ठीक है। जीता कौन था? बाबर। पंद्रह सौ उनतीस में भी लड़ाई हुई थी, इसको हम लोग कहते हैं घाघरा का युद्ध, और ये किसके किसके बीच में हुआ था? मोहम्मद लोधी, ठीक है, मोहम्मद लोधी और दोस्तों बाबर के बीच में। जीता कौन था? बाबर जीता था, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बैटल है जो आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, लेकिन आगे बढ़ने से पहले सभी लोग फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा दोस्तों, which of the following is a famous folk dance of Orissa. दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा उड़ीसा का एक प्रसिद्ध लोक नृत्य है? क्या वो बिरहा है, घूमर है, कलबेलिया है या फिर रंगाबेती है? जल्दी से बताइए कौन सा डांस जो है फोक डांस आपको उड़ीसा में देखने को मिलेगा। सभी लोग फटाफट से बताएंगे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा।
जल्दी जल्दी से। यहां पे कह रहे सर डी ऑप्शन होना चाहिए, सौभाग्य कह रहे हैं, ओके। प्रवीण कह रहे हैं सर डी होना चाहिए, झांसी, बलजीत, बहुत ही बढ़िया, अनूप, मीनू वेरी गुड। जितने लोग रंगाबाती कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बिरहा जो है दोस्तों आपको ये यूपी और दोस्तों कहां पर देखने को मिलेगा? यूपी तरफ में देखने को मिलेगा, ठीक है। अच्छा, घूमर कहां पे देखने को मिलेगा? घूमर आपको राजस्थान में देखने को मिलेगा। कहां पे? राजस्थान में। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये जो घूमर डांस है ये आज आपके SSC CHSL, SSC CHSL shift one में पूछा गया है। मैं यहां पे लिख देता हूं चौदह मार्च, फोर्टीन्थ मार्च को पूछा गया है, ठीक है। तो दोस्तों देख सकते हैं ये सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कलबेलिया भी राजस्थान का है। कलबेलिया को हम लोग दोस्तों स्नेक डांस भी कहते हैं। क्या कहते हैं? स्नेक डांस भी कहते हैं। और इसको यूनेस्को का भी दर्जा दिया गया है। यूनेस्को का दर्जा कब दिया गया था? 2010 में, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा दोस्तों, the bird like pheasant and monals are found in which type of forest. दोस्तों तीतर और मोनल जैसे पक्षी किस प्रकार के वनों में पाए जाते हैं? क्या वो temperate deciduous forest, tropical evergreen forest, temperate evergreen forest या फिर मेडिटेरेनियन फॉरेस्ट? कहां पे पाए जाते हैं? सभी लोग बताएंगे जल्दी जल्दी से। बलजीत कह रहे सर बी ऑप्शन होना चाहिए, ओके। तो यहां पर बी बी ऑप्शन कह रहे हैं, लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन करेक्ट होगा, ठीक है। यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर वन। चलें आगे, बहुत ही बढ़िया। यहां पे हो जाएगा टेम्परेट डेसिडियर। मिड लैटिट्यूड जो रीजन है दोस्तों वहां पर आपको ये चिड़िया देखने को मिलती है जहां पे टेम्परेट डेसिडियस फॉरेस्ट मिलता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अच्छा दोस्तों पृथ्वी का ये भी याद रखिएगा, इससे सवाल पूछा जाता है। पृथ्वी को अगर हम तीन जोन में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है, तो ये हो गया क्या? फ्रिजिड जोन। ये हो गया क्या हो गया? फ्रिजिड जोन। ठंडा जोन है फ्रिजिड जोन। नॉर्थ पोल ये साउथ पोल, दोनों जगह फ्रिजिड जोन। देखिए ये वाला जो रीजन होता है, ठीक है, इसको हम लोग क्या कहते हैं? टोरिड जोन कहते हैं। क्या कहते हैं? टोरिड जोन कहते हैं। और ये जो रीजन है इसको हम लोग टेम्परेट जोन कहते हैं। क्या कहते हैं? टेम्परेट जोन कहते हैं। ये भी आपको याद रखना है, पूछ लिया जाता है, ठीक है। आगे बढ़े, आगे अगले क्वेश्चन पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा। दोस्तों यहाँ पे आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी दोस्तों को बताना चाहूंगा, जितने भी लोग एसएससी की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, आपको अलग अलग प्लेटफॉर्म पे जाने की जरूरत नहीं है। Testbook लेकर आया है सुपर कोचिंग, जहां पर दोस्तों अभी आपके लिए चल रही है हॉट डील सेल, और ये दोस्तों 13 से 14 मार्च तक चलने वाली ये सेल है, जिसमें आप इसका फायदा उठा सकते हैं इस ऑफर का। SSC CGL and all SSC exams को अगर कोर्स को परचेस करते हैं, ठीक है, तो 35% का डिस्काउंट तो इसमें मिल ही रहा है। आप एक्स्ट्रा 70% का डिस्काउंट ले सकते हो। दो सौ निन्यानवे का कोर्स आपको 675 में मिल जाएगा by using coupon code Gaurav M, G A U R A V M, ठीक है। जैसे ही आप इस कूपन कोड को यूज करोगे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा, साथ में दो महीना की एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिलेगी और यहाँ पे दोस्तों 33% जो एक्स्ट्रा वैलिडिटी है उसके साथ आप अपनी तैयारी भी कर पाओगे। इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, सिर्फ आपको कूपन कोड यूज करना है गौरव एम, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Which of the following is caused by exogenic force? दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा जो है बहिर्जात बल के कारण होता है? क्रोजन, लैंडस्लाइड, अर्थक्वेक या फिर वॉल्केनिक, वॉल्केनो। किसकी वजह से होता है? जल्दी से बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, फटाफट से बताएंगे सभी लोग यहाँ पे जल्दी जल्दी से आंसर करेंगे, करेक्ट आंसर क्या होगा। ठीक है, यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए वॉल्केनो, ओके। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं वॉल्केनो जो होता है वो तो दोस्तों एंडोजेनिक फोर्स की वजह से होता है। एक्सोजेनिक मतलब जो बाहरी फोर्स हो, तो क्रोजन जो होता है दोस्तों ये बाहरी फोर्स से होता है, ठीक है, क्रोजन जो होता है। बाकी अगर हम लैंडस्लाइड, अर्थक्वेक और वॉल्केनो की बात करें तो ये दोस्तों एंडोजेनिक फोर्स की वजह से होता है, ठीक है, जो आंतरिक दोस्तों बल लगती है उसकी वजह से, एंडोजेनिक फोर्स की वजह से होता है, ठीक है। और अभी हाल ही में दोस्तों आपको याद होगा अर्थक्वेक टर्की में भी आया, ये करंट अफेयर का पार्ट है, ठीक है, टर्की और सीरिया में आया था, जहां पे बहुत से लोग दोस्तों लगभग पचास हजार से ज्यादा दोस्तों जाने गई हैं, ठीक है। और यहाँ के लोगों की हेल्प करने के लिए भारत ने एक ऑपरेशन चलाया था जिसका नाम था ऑपरेशन दोस्त। क्या था दोस्तों? ऑपरेशन दोस्त, ठीक है। अगर आपको अर्थक्वेक की दोस्तों इंटेंसिटी नापनी है दोस्तों तो रिक्टर स्केल से आप इसको माप सकते हो। किस स्केल से? रिक्टर स्केल से इसको माप सकते हो, ठीक है। चलें आगे। वेरी गुड सौभाग्य, अनीश, नम्रता, झांसी, इकरा, बहुत ही बढ़िया। अगला question, which of the following dance form is mentioned in the ancient text of यहाँ पे व्यवहारमाला। दोस्तों व्यवहारमाला के प्राचीन ग्रंथ में निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली का उल्लेख है? सतरिया, मोहिनीअट्टम, मणिपुरी और उड़ीसी। किसका दोस्तों मेंशन है? सभी लोग बताएंगे। मोहिनीअट्टम कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहेंगे? चलिए जितने लोग यहाँ पर मोहिनी मोहिनी कह रहे हैं दोस्तों उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? मोहिनी अट्टम हो जाएगा। अब देखिए मोहिनी अट्टम की बात की जाए, एक्चुअली मोहिनी अट्टम कहा क्यों जाता है? अट्टम मतलब डांस है, मोहिनी मतलब दोस्तों जो विष्णु का एक फीमेल वर्जन होता है उनके द्वारा डांस किया गया दोस्तों, उसको हम कहते हैं मोहिनी अट्टम, राइट। ये कहाँ पे परफॉर्म किया जाता है? केरला में परफॉर्म किया जाता है। ये क्लासिकल डांस है। कैसा है दोस्तों? क्लासिकल मतलब शास्त्रीय नृत्य है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। मोहिनी अट्टम के दोस्तों एक फेमस डांसर है जिनका नाम क्या है दोस्तों? सुनंदा नायर। कौन? सुनंदा नायर है, याद रखेंगे, ठीक है। यहाँ पे सुनंदा नायर जी का नाम आपको याद रखना है दोस्तों। यहाँ पे अगर हम बात करें प्रभा जी का नाम याद रखेंगे, प्रभा मेनन, ठीक है, प्रभा मेनन जी का।
ठीक है। माधुरी अम्मा जी का नाम याद रखिएगा, माधुरी अम्मा जी ये भी क्या परफॉर्म करती हैं? ये भी परफॉर्म करती हैं मोहिनीअट्टम, ठीक है। सतरिया डांस कहाँ का है? सतरिया डांस असम का है। कहाँ का है? असम का है। किसने शुरुआत किया था सतरिया का? तो दोस्तों शंकरा देव ने किया था। किसने? शंकरा देव ने किया था, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। मणिपुरी डांस कहाँ का है? मणिपुर का है। और आप लोगों के एग्जाम में पूछा गया था मणिपुर से कि दोस्तों यहाँ पे आ, स, कौन सी झावेरी सिस्टर, झावेरी सिस्टर जो है वो कौन सा डांस परफॉर्म करती हैं? तो वो करती है मणिपुर, ठीक है, मणिपुर डांस, ठीक है। उड़ीसी डांस, उड़ीसी डांस उड़ीसा में परफॉर्म किया जाता है और फेमस नाम है माधवी मुडगल जी, ठीक है। किसका नाम है? माधवी मुडगल जी का नाम याद रखिएगा। और इनके साथ साथ यहाँ पे ठीक है, केलुचरण महोपात्रा, किसका? केलुचरण महोपात्रा जी का नाम आपको याद रखना है, केलुचरण महोपात्रा, ठीक है, ये भी पूछे जाते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़े दोस्तों, फटाफट से सभी लोग क्या करेंगे, एक बार जल्दी जल्दी से लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। अगला question, which of the following is a feature of public good. दोस्तों सार्वजनिक वस्तुओं की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता है? The these goods are more competitive, these goods are limited in supply, consumption of one person does not affect the consumption of another person, और only tax payer can get the benefit of public good. जल्दी से बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। यहां पे कह रहे सर सी ऑप्शन होना चाहिए, ओके। झांसी कह रहे सर सी होना चाहिए, study, Zoha, Viking, correct answer यहाँ पे सी हो जाएगा। Consumption of one person does not affect the consumption of another person, उसको हम लोग कहते हैं पब्लिक गुड्स, राइट। चलिए अगला एक question, in 1600 the East India Company acquired a charter from which ruler. 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस शासक के चार्टर प्राप्त किया था? King George one, Queen Elizabeth one, Queen Victoria और किंग जेम्स वन। किसने किससे किया था फटाफट से बताएंगे। यहां पर कह रहे हैं सर बी ऑप्शन होना चाहिए, रोहित कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं? तो एलिजाबेथ, एलिजाबेथ, तो जितने लोग एलिजाबेथ कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? एलिजाबेथ हो जाएंगे, ठीक है। चले आगे बढ़े, ठीक है। क्वीन, क्वीन एलिजाबेथ, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अच्छा दोस्तों, जहांगीर के दरबार में दोस्तों आपको पता है यहाँ पर फरमान लेकर आए थे, ठीक है, वो भी आपको याद रखना है, ये भी कई बार पूछा जाता है, ठीक है। चलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या है? क्वीन एलिजाबेथ। अगला question, the West Bengal government has launched Paray Shikshalaya. दोस्तों ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है। तो योजना स्कीम का है, तो नोट डाउन करते चलिएगा। ये प्रीवियस ईयर हम लोग कर रहे हैं दोस्तों करंट अफेयर का योजना स्कीम, ठीक है, जिससे आपको पता चल जाएगा कि कौन कौन से टॉपिक को कवर करना है। दोस्तों अभी से तैयारी शुरू कर दीजिए अगर आप सीजीएल की कर रहे हैं तो, ठीक है। प्रोग्राम द इनिशिएटिव सपोर्ट्स, दोस्तों पश्चिम बंगाल सरकार ने परीक्षा शिक्षा कार्यक्रम शुरू किया है, यह पहल डैश का समर्थन करती है। Open air classroom, financial assistant for girls और black board distribution in every school, higher education for class tenth students.
ए ऑप्शन, ए ऑप्शन, तो करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन हो जाएगा ओपन एयर क्लासरूम, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था। अगला क्वेश्चन आपके लिए, highest sex ratio according to the census 2011 is of which state? जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक लिंगानुपात किस राज्य का है? क्या वो छत्तीसगढ़ है, आंध्र प्रदेश है, तमिलनाडु है या फिर केरला है? जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर केरला होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं? तो जितने लोग यहां पे केरला केरला कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या होगा? केरला करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा कि सेंसस जो है दोस्तों इसकी शुरुआत कब हुई। तो इसकी शुरुआत हुई थी 1872 में, ठीक है। किसके समय में आया था? मायो के समय में आया। फिर जो ऑफिशियल है वो कब आया? रिपन के समय में। जो ऑफिशियल सेंसस था या फिर उसको हम लोग सिंक्रोनस सेंसस भी कहते हैं, क्या कहते हैं? सिंक्रोनस सेंसस भी कहते हैं, वो 1881 में आया था, ठीक है। अगर सेंसस की बात करें तो ये 10 साल पर आता है, 10 ईयर्स पर आता है। जो अभी 2011 का था ये कौन से नंबर का था? फिफ्टींथ नंबर का था। इसकी थीम क्या थी? थीम थी आवर सेंसस आवर फ्यूचर। क्या थीम थी? आवर सेंसस आवर फ्यूचर इसकी थीम थी। अब हमें यह समझना होगा कि सेक्स रेशियो होता क्या है, लिंगानुपात होता क्या है। सेक्स रेशियो मतलब फीमेल का रेशियो ओवर थाउजेंड मेल, कितने हजार पुरुषों पे कितनी महिलाएं का जो रेशियो है उसको हम कहते हैं सेक्स रेशियो। तो अगर हम भारत की बात करें, पहले मैं इंडिया की बात कर रहा हूं ओवरऑल, ठीक है। तो ओवरऑल कितना था दोस्तों, यहां पे 943 था, क्या 943। और दोस्तों अगर आपसे पूछ लिया जाए कि बताइए केरला की, केरला की हम बात कर रहे हैं तो केरला का क्या रेशियो था फीमेल इज टू मेल का, तो 1084, एक हजार चौरासी ओवर थाउजेंड मेल, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए हाँ, number of females per thousand male को हम लोग कहते हैं सेक्स रेशियो। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, Which of the following article is a right under the article 308? अनुच्छेद 301 के तहत निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार आता है? Right to freedom, right to life, right to property और राइट टू एजुकेशन। जल्दी से बताइए। ठीक है, यहां पर कह रहे सर होना चाहिए प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? यहां पे हो जाएगा राइट टू प्रॉपर्टी करेक्ट होगा। देखिए राइट टू प्रॉपर्टी जो है, पहले ये दोस्तों मौलिक अधिकार था, मतलब फंडामेंटल राइट था, तब ये अनुच्छेद 31 में था और तब ये भाग किसमें था? भाग 3 में था। लेकिन फिर दोस्तों 44वां संशोधन आया, forty fourth constitutional amendment act 1978, right to property को लीगल राइट बना दिया गया, मतलब कानूनन अधिकार बना दिया गया और अनुच्छेद 300 ए में रख दिया गया और भाग याद रखेगा भाग 12 में, ठीक है। तो आपको यहीं पे पूछा है कि अनुच्छेद 300 ए में कौन मौजूद है, तो राइट टू प्रॉपर्टी है। राइट टू फ्रीडम किस अनुच्छेद में है, तो वो अनुच्छेद 19 में है, आर्टिकल 19 में है, जिसमें आपको 6 आजादियां दी गई हैं, ठीक है।
राइट टू लाइफ किसमें है? तो ये आर्टिकल 21, अनुच्छेद 21 में है। और राइट टू एजुकेशन जो है ये आर्टिकल 21 ए अनुच्छेद 21 आ में है। किस संशोधन से आया था ये? तो 86th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2002, राइट दोस्तों, छियासवें संवैधानिक संशोधन 2002 के तहत आया था। आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल आपके लिए रहा, Imperfect is an autobiography of. दोस्तों इम्परफेक्ट किसकी आत्मकथा है? क्या ये राहुल द्रविड़ की है, रवि शास्त्री की है, मिल्खा सिंह की है या फिर संजय मांजरेकर की है? फटाफट से बताइए यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट से। यहां पे वाइकिंग कह रहे सर डी ऑप्शन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं यहां पे करेक्ट आंसर? तो संजय मांजरेकर जो कह रहे हैं दोस्तों, बहुत बढ़िया। जितने लोग कह रहे हैं सर होना चाहिए संजय मांजरेकर, उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहां करेक्ट आंसर हो जाएगा संजय मांजरेकर। राहुल द्रविड़ की दोस्तों कौन सी किताब है? The nice guy who finished first, ठीक है, the nice guy who finished first, ठीक है, ये इनकी एक किताब है। इनकी एक और किताब है दोस्तों, ठीक है, वो कौन सी है? टाइमलेस स्टील, टाइमलेस स्टील, ठीक है। रवि दोस्तों हम मिल्खा सिंह की बात करें, the race of my life, कौन सी? The race of my life, ये दोस्तों इनकी पुस्तक है। इनको दोस्तों किस नाम से जाना जाता है? फ्लाइंग सिख के नाम से जानते हैं। किस नाम से? फ्लाइंग सिख के नाम से जाना जाता है। अगर मैं दोस्तों अदर दोस्तों स्पोर्ट्स पर्सन की किताबों की बात करता हूं तो आपको याद होगा प्लेइंग इट माई वे बहुत ही फेमस किताब है, प्लेइंग इट माई वे. ये किसकी है? ये है सचिन तेंदुलकर जी की। किसकी है? सचिन तेंदुलकर जी की है, ठीक है। 281 एंड बियॉन्ड, ठीक है, 281 एंड बियॉन्ड ये किसकी है? ये वीवीएस लक्ष्मण जी की है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। अगर आपसे पूछ लिया जाएगा a century is not enough, क्या a century is not enough ये किसकी पुस्तक है? तो याद रखिएगा ये है सौरव गांगुली जी की। किसकी है? सौरव गांगुली जी की है, दादाजी की है, ठीक है, याद रखेंगे। उसके अलावा अगर हम बात करते हैं स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट, कौन सा? स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट ये किसकी है? ये पुस्तक पूछी जा चुकी है, स्ट्रेट फ्रॉम द हार्ट, ये है कपिल देव जी की। किसकी है? कपिल देव जी की ये पुस्तक है और ये एग्जाम में पूछी गई थी। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूं the test of my life, क्या दोस्तों the test of my life ये किसकी पुस्तक है? ये युवराज सिंह की है। किसकी है? युवराज सिंह की है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। बिलीव, बिलीव किसकी पुस्तक है? तो बिलीव जो है ये सुरेश रैना की है। किसकी? सुरेश रैना जी की ये किताब है, याद रखिएगा। सनी डेज, सनी डेज किसकी किताब है? तो सनी डेज जो है ये सुनील गावस्कर की है। किसकी? सुनील गावस्कर जी की ये किताब है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, तो ये पूछा जा सकता है। आगे बढ़े, चलिए बहुत ही बढ़िया, अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला question, very good Govind, Swati, Zoha. अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा दोस्तों, in which year was the Indian parliamentary group established? भारतीय संसदीय दल की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? 1950, 1949, 1948 और 1951।
कब हुई थी जल्दी से बताइए। यहां पर कह रहे सर डी ऑप्शन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग कुछ लोग कह रहे सर यहां पर, तो मैं आपको बता दूं जितने लोग डी कह रहे हैं उनका गलत हो जाएगा। साई कुमार का करेक्ट है, वेरी गुड साई कुमार। दोस्तों यहां पर आपसे पूछा गया पार्लियामेंट्री ग्रुप, ठीक है, तो वो हुआ था उन्नीस सौ उनचास में। 1950 कई लोग कह रहे हैं दोस्तों, यहां पे करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनचास में हो जाएगा, 1949 में। अच्छा, पार्लियामेंट्री सिस्टम, पार्लियामेंट्री सिस्टम जो है ये हमने किस देश के संविधान से लिया है, ये कई बार पूछ लिया जाता है। तो पार्लियामेंट्री सिस्टम हमने जो है ब्रिटेन से लिया है। किससे? ब्रिटेन से लिया है। लेकिन ब्रिटेन का जो संविधान है वो अनरिटन है। क्या है? अनरिटन, लिखा हुआ नहीं है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं पार्लियामेंट जो है वो कौन से अनुच्छेद में है, तो अनुच्छेद उन्यासी, सेवेंटी नाइन में है। और पार्लियामेंट दोस्तों लोकसभा से, राज्यसभा से और राष्ट्रपति मतलब प्रेसिडेंट से मिलकर बनता है, ठीक है। लोकसभा अनुच्छेद किसमें है? इक्यासी में है। राज्यसभा अनुच्छेद अस्सी में है और राष्ट्रपति अनुच्छेद बावन में मौजूद है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। वेरी गुड दोस्तों, एक सौ चालीस लोग हैं, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए एक सौ साठ के ऊपर लेके चलते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा, hot dry wind blowing in the northern plain in India are known as. Bharat के उत्तरी मैदान में चलने वाली गर्म शुष्क हवाओं को कहा जाता है नॉर्थ ईस्टर्ली विंड, वेस्टर्लीज, लू या नॉर्थ वेस्टर्स, क्या कहा जाता है? यहां पे वेरी गुड लू, लू जितने लोग कह रहे हैं उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। लेकिन ये लू जो है वो हिंदी वाला है, इंग्लिश वाला लू नहीं है, नहीं तो फिर गलत मीनिंग आ जाएगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला question. As per the Hindu calendar, Ugadi festival is southern state in India is celebrated in which of the following month? दोस्तों हिंदू कैलेंडर के अनुसार भारत के दक्षिणी राज्यों में उगाड़ी जो है त्योहार निम्नलिखित में से किस महीने में मनाया जाता है? माघरिशा, वैशाख, चैत्र या फिर श्रावण। कब मनाया जाता है इसको? चैत्र, चैत्र कह रहे हैं, ठीक है। तो करेक्ट आंसर यहां पे क्या होगा दोस्तों? करेक्ट आंसर होगा Chaitra is the correct answer. Ugadi त्योहार जो है कहां पे मनाया जाता है? कर्नाटका में मनाया जाता है। क्या दोस्तों फटाफट से बताइए, कर्नाटका में, ठीक है। अच्छा, उगादी, इसी को उगादी, उगाड़ी कहते हैं, ठीक है। और कौन से त्योहार, जैसे बोनालू का त्योहार आप लोग के एग्जाम में पूछा गया था। भतकुम्बा त्योहार, कौन सा? भतकुम्बा त्योहार ये कहां पर मनाया जाता है? तेलंगाना में। कहां पे मनाया जाता है? तेलंगाना में मनाया जाता है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करते हैं, आप लोगों से डोंगरी फेस्टिवल पूछा गया था। डोंगरी फेस्टिवल, डोंगरी फेस्टिवल कहाँ का है? तो डोंगरी फेस्टिवल जो है ये हिमाचल प्रदेश का है, ठीक है। बैल पोला फेस्टिवल, क्या बैल पोलम फेस्टिवल कहते हैं? बैल पोलम फेस्टिवल आपके एग्जाम में पूछा गया था। बैल पोलम फेस्टिवल महाराष्ट्र में मनाया जाता है। कहाँ पे? महाराष्ट्र में मनाया जाता है। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूं नौखई त्योहार, नौखई फेस्टिवल आपके एग्जाम में पूछा गया था। नौखई फेस्टिवल कहां पर मनाया जाता है? तो याद रखिएगा नौखई फेस्टिवल जो है वो उड़ीसा में मनाया जाता है, ठीक है। दोस्तों योशांग त्योहार, योशांग त्योहार कहाँ पे मनाया जाता है? तो दोस्तों ये अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है। कहाँ पे? अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है।
लुसुंग त्योहार, लुसुंग त्योहार कहाँ पे मनाया जाता है? तो सिक्किम में मनाया जाता है। कहाँ पे? सिक्किम में। बुमचू त्योहार, बुमचू त्योहार जो है वो भी सिक्किम में मनाया जाता है। मे फी दे मी, ये दोस्तों जो है एक दोस्तों त्योहार है वो असम में मनाया जाता है। खर्ची पूजा आपके एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है, SSC CGL में खर्ची पूजा पूछा गया था, ये कहां पर मनाया जाता है? तो ये त्रिपुरा में मनाया जाता है, ठीक है। ये कुछ फेमस त्योहार है। एक पूछा गया था अंबुबाची त्योहार, कौन सा? अंबुबाची, जो कि दोस्तों कामाख्या देवी मंदिर में मनाते हैं अंबुबाची फेस्टिवल, ये कहां पर मनाया जाता है? असम में। असम के कामाख्या देवी मंदिर में इस त्योहार को मनाया जाता है, राइट। अगले क्वेश्चन पे बढ़े, चलिए अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, a group of ribosomes attached to the mRNA is known as. दोस्तों एमआरएनए से संबंध राइबोसोम के समूह को क्या कहा जाता है? पॉलीपेप्टाइड, पॉलीसोम, पॉलीमर और मोनोमर। क्या कहते हैं हम लोग? जल्दी से सभी लोग बताएंगे यहां पे करेक्ट आंसर। अभी तक ए ऑप्शन कह रहे हैं सौभाग्य, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? तो यहां पर मैं आपको बता दूं दोस्तों, जितने लोग ए ऑप्शन ए ऑप्शन कह रहे हैं उनका गलत आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहां यहां पे करेक्ट आंसर होगा पॉलीसोम्स। एक्चुअली दोस्तों ये सेलुलर ऑर्गेनल्स होते हैं जो कि किसके बने होते हैं? प्रोटीन के बने होते हैं। और राइबोसोम आप याद रखिएगा, राइबोसोम जो सेल में मौजूद होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? प्रोटीन फैक्ट्री कहते हैं। क्या कहते हैं? Protein factory. प्रोटीन फैक्ट्री क्यों कहते हैं? क्योंकि ये क्या करता है? प्रोटीन सिंथेसिस करता है। ये भी आपको ध्यान रखना है, राइट। चलिए आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, the government of India initiated the comprehensive family planning programme in the year dash. Bharat सरकार ने व्यापक परिवार नियोजन जो है कार्यक्रम की शुरुआत वर्ष डैश में की थी। 1960, 1991, 1972, 1982। कब की थी दोस्तों? फटाफट बताइए, जल्दी जल्दी से सभी लोग बताएंगे। इक्यानवे कह रहे हैं, ओके, 1991 कह रहे हैं, बाकी लोग क्या कहते हैं? यहां पर 1972 राकेश जी ने कहा है, मोहित जी कह रहे हैं सर 1972, ओम प्रकाश कह रहे हैं सर 1972। तो दोस्तों जितने लोग 1972 कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहां क्या होगा? 1972 जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अगला question, who among the following ruler ruled before Prithviraj Chauhan over Delhi? Prithviraj Chauhan से पहले निम्नलिखित में से किस शासक ने दिल्ली पर शासन किया था? गियासुद्दीन बलबन ने, अनंग पाल ने, जलालुद्दीन खिलजी ने या कुतुबुद्दीन ऐबक ने? किसने राज किया था दोस्तों? फटाफट से बताएंगे। यहां पर सी ऑप्शन कह रहे हैं, ओके। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, अनंग पाल यहां पे करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएंगे दोस्तों? अनंग पाल। आगे बढ़े, अच्छा दोस्तों, अगर मैं बात करता हूं दिल्ली को सबसे पहले कैपिटल बनाने वाली कौन सी डायनेस्टी थी, तो वो थी तोमर डायनेस्टी। कौन सी थी? तोमर डायनेस्टी थी, ये आपको ध्यान रखना है। कौन सी? तोमर डायनेस्टी, ठीक है, जिन्होंने दिल्ली को कैपिटल सबसे बनाया, पहले बनाया था, कैपिटल दिल्ली को बनाया था, ठीक है। अगर हम बात करते हैं यहाँ पे पृथ्वीराज चौहान जी की, तो ये कौन सी डायनेस्टी को बिलोंग करते थे? तो ये चाहमना डायनेस्टी को बिलोंग करते थे। किसको? चाहमना डायनेस्टी को बिलोंग करते थे। और दोस्तों आपको याद होगा इन्होंने ग्यारह सौ इक्यानवे और ग्यारह सौ बानवे में दो युद्ध लड़े थे। किसके साथ लड़े थे? मोहम्मद गोरी के साथ, ठीक है। किसके साथ? यहाँ पे महमूद गौरी, सॉरी महमूद गौरी के साथ लड़े थे। और दोस्तों अगर हम बात करें पहले युद्ध में तो पृथ्वीराज चौहान जी जीत गए। पहले में पृथ्वीराज चौहान जी जो है जीत गए थे, दूसरे में पृथ्वीराज चौहान जी हार गए थे, ठीक है। इसको हम लोग कहते हैं फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन। क्या कहते हैं? फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन कहते हैं। और दूसरे वाले को कहते हैं सेकंड बैटल ऑफ तराइन। इसको हम लोग क्या कहते हैं? सेकंड बैटल कहते हैं। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन पे। वेरी गुड, यहाँ पे कुसुम, नेहा, ओम प्रकाश, दीपक, गौरव, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, Which theory discuss the relationship between uh, ligand bonding and degradation of d orbital in a uh, metal complexes and geometry of metal complexes and the splitting of the orbitals? कौन सा सिद्धांत धातु परिसरों में यहाँ पे लिगेंड बॉन्डिंग और डी कक्षियों के क्षरण और धातु परिसरों की यहाँ पे ज्यामिति और डी कक्षियों के विभाजन के बीच संबंधों पर चर्चा करता है? क्रिस्टल फील्ड थ्योरी या फिर लिगेंड फील्ड थ्योरी या फिर valence bond theory, molecular orbital theory. कौन सी थ्योरी है? यहां पर कह रहे सर एमओटी होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं? तो दोस्तों जितने लोग सीएफटी सीएफटी कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, very good. CFT is the correct answer, crystal field theory कहा जाता है। अच्छा, पीरियोडिक टेबल की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल जो है, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल, इसमें सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है कि हेनरी मोस्ले के द्वारा दिया गया था। किसके द्वारा? हेनरी मोस्ले के द्वारा ये दिया गया था। ये पीरियोडिक टेबल किस पे बेस है? एटॉमिक नंबर पे। किस पे? एटॉमिक नंबर पे, ठीक है, याद रखिएगा। ये देखिए कुछ इस तरीके से पीरियोडिक टेबल दिखता है, ठीक है। मॉडर्न पीरियोडिक टेबल थोड़ी सी गड़बड़ी हो गई लेकिन ठीक है, इसी तरीके से दिखता है। ये होता है एस ब्लॉक, ठीक है, ये होता है पी ब्लॉक, ये होता है डी ब्लॉक और ये होता है F block. Total element periodic table में, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में 118 है, ठीक है, 118 एलिमेंट। अगले क्वेश्चन पे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, which article of the constitution of of India mention that business in a parliament shall be transacted in Hindi और इंग्लिश। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लेख है कि संसद में कामकाज हिंदी या फिर अंग्रेजी में किया जाएगा? आर्टिकल 120, 121, 122 और 119 में किसमें दिया गया है? यहां पर कह रहे सर एक सौ ठीक है, चलिए बहुत ही बढ़िया। जितने लोग यहां पर कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर 118 कैसे हो गया दोस्तों, 118 तो ऑप्शन में ही नहीं है। ठीक है, हाँ जी 120 जितने लोग कह रहे हैं, 120 20 20 उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा 120। ठीक है, अच्छा दोस्तों अगर हम बात करें 121 में क्या है, restriction and discussion of parliament. क्या है इसमें? Restriction and discussion of parliament जो है वो अनुच्छेद 121 में मौजूद है। क्या है? रिस्ट्रिक्शन एंड दोस्तों डिस्कशन ऑफ द पार्लियामेंट या डिस्कशन इन पार्लियामेंट। ठीक है, डिस्कशन इन पार्लियामेंट, ये आपको याद रखना 121 में है। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ही रहा, developing place of settlement is called dash. दोस्तों अधिवास के विकसित होने के स्थान को कह, क्या कहते हैं? होम, साइट, प्लेन या शेल्टर? क्या कहा जाता है जल्दी से बताइए, सभी लोग फटाफट से बताएंगे यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। ठीक है, यहां पे कह रहे सर साइट होना चाहिए, मीना जी कह रहे हैं, साई कुमार जी कह रहे हैं, बलजीत जी कह रहे हैं, बहुत ही बढ़िया। जितने लोग स्थल कह रहे हैं, साइट कह रहे हैं, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अच्छा दोस्तों साइट से याद आया दोस्तों, रामसर साइट हमारे भारत में अब तक है दोस्तों कितने रामसर साइट हैं, सभी लोग कमेंट करके फटाफट से बताइए भारत में अब तक रामसर साइट कितने हैं, जल्दी जल्दी से फटाफट से बताएंगे। वेरी गुड, गौरव ने सबसे पहले आंसर दिया है 75, फिर जोहा ने दिया है, आ, साधना, दीपक, सुमित्रा, मास्टरपीस, बहुत ही बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर होगा 75। कितने दोस्तों? 75। आपको याद होगा दो फरवरी, 2 फरवरी 1971 को यह डिसाइड हुआ था कि दोस्तों जितने भी वेटलैंड है, आर्द्रभूमि जो है, उनको बचाना है। किसको? वेटलैंड को। इसीलिए दोस्तों आपको यह भी याद होगा कि 2 फरवरी को हम लोग वेटलैंड डे मनाते हैं। ठीक है, और अभी हमारे दोस्तों सबसे बड़ा वेटलैंड जो है भारत में वो आपको कौन सा मिलेगा, जल्दी से बताइए। सुंदरबन। कौन सा मिलेगा? सुंदरबन सबसे बड़ा, लार्जेस्ट, ठीक है, लार्जेस्ट जो है वेटलैंड है। स्मॉलेस्ट वेटलैंड कौन सा है? तो स्मॉलेस्ट वेटलैंड याद रखिएगा रेणुका लेक है, रेणुका लेक, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, Which of the following HYV seeds is are associated with the green revolution in India? ठीक है, राइस और वीट। निम्नलिखित में से कौन सा HYV बीज भारत में हरित क्रांति से जुड़ा हुआ है? चावल, गेहूं, both A and B, only A, neither A nor B या फिर ओनली बी। किससे जुड़ा हुआ दोस्तों? यहां पर कह रहे सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर ए, मतलब बोथ ए एंड बी के साथ जा रहे हैं। तो जितने लोग यहां पर बोथ ए एंड बी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए ग्रीन रेवोल्यूशन की जो बात आई है तो ग्रीन रेवोल्यूशन की शुरुआत जो है वो कब हुई थी? वो हुई थी 1966 में, 1966 में हुई थी। और ये जो शब्द है ये किसके द्वारा दिया गया था? ये विलियम गिडे के द्वारा दिया गया था। ठीक है, विलियम गिडे के द्वारा दिया गया था।
अच्छा, फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन विश्व में किसे कहा जाता है, वर्ल्ड में किसे कहते हैं? तो नॉर्मन बोरलॉग को कहते हैं। किसको कहते हैं? नॉर्मन बोरलॉग को कहते हैं। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि इंडिया में किसे कहा जाता है, तो आप लोग को कहना है एम एस स्वामीनाथन जी को। किसको? स्वामीनाथन जी को हरित क्रांति का पितामह या फिर जनक कहा जाता है भारत में। अगर आपसे फादर ऑफ पिंक रेवोल्यूशन पूछ लिया जाए, फादर ऑफ पिंक रेवोल्यूशन, ठीक है, सभी को बताना है father of pink revolution. Homework लिख लीजिए, देखते हैं कितने लोगों को पता है, ठीक है। और मैं यहां पर दोस्तों आपको बता दूं, पिंक रेवोल्यूशन जो है किससे रिलेटेड था दोस्तों, फटाफट से बताइए। हाँ, एम एस स्वामीनाथन, बहुत ही बढ़िया, ग्रीन रेवोल्यूशन याद रखिएगा। होमवर्क करना है आपको, फादर ऑफ पिंक रेवोल्यूशन किसे कहा जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे, पोल्ट्री वगैरह से कहते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, Who became the Nawab of Bengal in 1756 after the death of Ali Vardi Khan? Ali Vardi Khan की मृत्यु के बाद 1756 में बंगाल का नवाब कौन बना? सिराजुद्दौला, निगम शान, शान नवाब या मुर्शीद कुली खान? कौन बना? ठीक है, हाँ जी, मेडिसिन, ठीक है, बहुत बढ़िया, very good, prawn prawn prawn, ठीक है। यहां पर आंसर बताइए दोस्तों, अलीवर्दी खान के बाद कौन बना नवाब, फटाफट से। ठीक है, जितने लोग यहाँ पे सिराजुद्दौला सिराजुद्दौला कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। 1756 में दोस्तों मृत्यु के बाद अलीवर्दी खान के बाद दोस्तों यहाँ बंगाल का नवाब कौन बना था? सिराजुद्दौला बना था, ठीक है। Motion of an object is dash if its velocity is constant. किसी वस्तु की जो गति है वो डैश होती है यदि उसका वेग जो है स्थिर हो। Only accelerating, only decelerating, non uniform और यूनिफॉर्म। करेक्ट आंसर क्या होगा फटाफट से बताइए, सभी लोग बताएंगे यहां पे करेक्ट आंसर। और दोस्तों जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है फटाफट से लाइक और शेयर भी करते हुए चलेंगे। यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म, करेक्ट आंसर हो जाएगा यूनिफॉर्म। क्यों? क्योंकि दोस्तों क्या कहा गया है, वेलोसिटी उसकी क्या है, कांस्टेंट है, तो वो कैसा हो जाएगा, यूनिफॉर्म मोशन हो जाएगा, ठीक है। यूनिफॉर्म मोशन का अगर आप देखोगे ग्राफ तो कुछ इस तरीके से दिखता है, डिस्टेंस और टाइम का, ठीक है। हर डिस्टेंस पे दोस्तों टाइम जो है एक दोस्तों एक बराबर बढ़ता जाता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। Which which Indian musician performed Raag for the peace at the 2014 Nobel Peace Prize concert in Oslo? Oslo में 2014 के नोबेल शांति पुरस्कार समारोह में किस भारतीय संगीतकार ने राग राग फॉर पीस का प्रदर्शन किया है? बहादुर खान ने किया है, अमजद अली खान ने, या फिर बुद्धदेव दास गुप्ता ने और सत्याकी बनर्जी ने? किसने किया है? यहां पे कह रहे सर होना चाहिए सत्याकी बनर्जी, कुछ लोग कह रहे सर अमजद होने चाहिए। यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएंगे दोस्तों? अमजद अली खान हो जाएंगे, उस्ताद अमजद अली खान जी। उस्ताद अमजद अली खान दोस्तों किससे संबंधित है? तो वो सरोड से संबंधित है। किससे? सरोड से। और इनको सरोड सम्राट के नाम से भी जाना जाता है। किसको? उस्ताद अमजद अली खान जी को। किसको? उस्ताद अमजद अली खान जी को, ये आपको ध्यान रखना है। अब ठीक है, अगर चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों अगर हम यहाँ पे नोबेल पीस की बात कर रहे हैं, ठीक है, अभी दोस्तों एसएससी सीएचएसएल में आपके पूछा भी गया था क्वेश्चन, किससे दोस्तों, कैलाश सत्यार्थी जी को नोबेल पीस प्राइज कब दिया गया, ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो 2014 में ही दिया गया था। इसके अलावा दोस्तों अभी हाल ही में करंट अफेयर की अगर मैं बात करता हूं, नोबेल पीस प्राइज जो विजेता थे, अभी पीस प्राइज विजेता हाल ही में, उनको दोस्तों 10 साल की जेल हो गई है। कितने, 10 इयर्स की। अब वो कौन से व्यक्ति हैं ये आप लोग कमेंट करके बताइएगा। न्यूज़ का है, ठीक है, करंट अफेयर का है। अगर आप लोग डेली सुबह मेरे साथ 6 से 7 बजे जुड़ते हो तो आपको ये क्वेश्चन आसानी से बन जाएगा। सोमवार से शनिवार दोस्तों सुबह क्लास होती है आपकी, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, चलिए आगे, बहुत बढ़िया। यहाँ पर शायद गौरव आ, थोड़ा आंसर देने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मैंने व्यक्ति का नाम पूछा है, व्यक्ति का नाम, ठीक है। L S, L S Sumitra ji ने करेक्ट आंसर दिया, L S Bialiatski, right, very good Saubhagya Amar, बहुत बढ़िया। अगला question, which of the following is not an indirect tax. इनमें से दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा एक अप्रत्यक्ष कर नहीं है? Excise, goods and service, custom duty और wealth tax. Not an indirect tax, कौन सा इनडायरेक्ट टैक्स नहीं है? हाँ, एल एस बिलास्की दोस्तों हैं जिनको दोस्तों क्या किया गया है, जेल में डाल दिया गया है। सभी लोग बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। ऑप्शन नंबर कह रहे हैं सर होना चाहिए बी ऑप्शन, बी ऑप्शन जितने लोग लेकिन बी कह रहे हैं उनका गलत होगा। दोस्तों नॉट लिखा है, ध्यान से पढ़िए। जीएसटी आप लोग कह रहे हो, जीएसटी दोस्तों इनडायरेक्ट टैक्स होता है, राइट। यहां पे वेल्थ टैक्स जितने लोग कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहां पे हो जाएगा वेल्थ टैक्स, वेल्थ टैक्स हो गया, कॉर्पोरेट टैक्स हो गया, क्या हो गया, कॉर्पोरेट टैक्स हो गया, ठीक है, इनकम टैक्स हो गया, क्या हो गया, इनकम टैक्स हो गया। ये सारे कैसे हैं, डायरेक्ट टैक्स हैं। कैसे हैं दोस्तों, ये डायरेक्ट टैक्स हैं। अगर मैं बात करता हूं excise tax, goods and services या फिर कस्टम ड्यूटी जो है, ये इनडायरेक्ट टैक्स है, ठीक है, ये इनडायरेक्ट है, याद रखिएगा, ये इनडायरेक्ट है। अब देखिए यहां पे जीएसटी से बहुत बार सवाल पूछा जाता है, जैसे लास्ट टाइम पूछा गया था फादर ऑफ जीएसटी कौन है, ठीक है, फादर ऑफ जीएसटी कहा जाता है अटल बिहारी वाजपेयी जी को। किसको? अटल बिहारी वाजपेयी जी को कहा जाता है। अच्छा, आपसे ये पूछा गया था कि ये कौन से अनुच्छेद में मौजूद है, तो अनुच्छेद दो सौ और, अ, टू सेवेंटी नाइन ए में ये मौजूद है। किस संशोधन से इसको किया गया है, तो ये भी याद रखिएगा एक सौ एकवां संवैधानिक संशोधन से इसको जोड़ा गया है। गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स की अगर मैं बात करता हूं, इसमें मेंबर कितने होते हैं, 33 मेंबर होते हैं। दो प्रकार का ये टैक्स होता है, एक होता है सेंट्रल जीएसटी, ठीक है, जिसको हम लोग कहते हैं सेंट्रल गुड्स सर्विसेज टैक्स, एक होता है स्टेट जीएसटी, एसजीएसटी, जिसको हम लोग कहते हैं स्टेट गुड्स सर्विसेज टैक्स, इसको कहा जाता है, ठीक है। विजय केलकर समिति इसी जीएसटी से संबंधित है। कौन सी समिति? विजय केलकर। यह भी पूछा जा चुका है कि विजय केलकर समिति जो है वो किससे संबंधित है, तो वो जीएसटी से संबंधित है, राइट। चलिए आगे बढ़े।
चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल, how many times has India hosted the ICC men's cricket world cup one day? ठीक है, भारत ने कितनी बार ICC men's cricket world cup one day की मेजबानी की है? दो, एक, चार और तीन। कितनी बार किया है दोस्तों, फटाफट से बताइए, सभी लोग बताएंगे। यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, भारत ने कितनी बार मेजबानी की है वो आपको बताना है। यहां पे कह रहे सर होना चाहिए ए तीन, ओके जल्दी जल्दी से बताइए। ठीक है, तो दोस्तों जितने लोग यहां पर दो दो कह रहे हैं, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों थ्री हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा दोस्तों, थ्री यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। चले आगे, बहुत ही बढ़िया, यहां पर क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। अच्छा दोस्तों, सभी लोग होमवर्क में बताएंगे कितने कौन कौन से वर्ष में हुआ था, ईयर। ठीक है, अच्छा वर्ल्ड कप की हम बात करें तो भारत ने पहला वर्ल्ड कप कब जीता था, तो उन्नीस सौ तिरासी में, 1983 में जीता था। ठीक है, 1983 में दोस्तों किसकी कप्तानी में जीता था, कपिल देव जी की कप्तानी में। किसके, कपिल देव की कप्तानी। ठीक है, अच्छा हम कपिल देव जी की बात कर रहे हैं तो कपिल देव जी को किस नाम से जाना जाता है, तो हरियाणा हरिकेन। किस नाम से जानते हैं हम लोग, हरियाणा हरिकेन के नाम से जानते हैं। ये भारत ने जीता था पहली बार। दूसरी बार दोस्तों 2011 में जीता, किसकी कप्तानी में, तो कैप्टन कूल महेंद्र सिंह धोनी जी के कप्तानी में जीता था। ये भी आपको याद रखना है। 1975 में सबसे पहले दोस्तों अगर हम बात करते हैं 1900, अच्छा आप लोग पहले ये बताइएगा पहला वर्ल्ड कप किसने जीता था, ठीक है, ये भी बताइएगा। बहुत बढ़िया, हरियाणा हरिकेन, वेरी गुड। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों, Kelucharan Mohapatra awarded with the Padma Vibhushan in the year 2000 was a dancer of which of the following classical dance form. दोस्तों वर्ष 2000 में पद्म विभूषण से सम्मानित के, यहाँ पे केलुचरण महापात्र निम्नलिखित में से किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था, ओडिसी, कथकली, कथक और मणिपुरी। क्या होगा? ओडिसी, ओडिसी जितने लोग कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा Odissi is the correct answer. ठीक है, अच्छा आपके एग्जाम में क्या पूछा गया था अभी सीएचएसएल में, वो मैं आपको बता देता हूं। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि मोहिनी अट्टम, ठीक है, मोहिनी अट्टम जो है ये किस राज्य का नृत्य है, तो सिंपल सा था, केरला आपको आंसर लगा देना था। एक पूछा गया था कि कथक जो डांस है ये किस रीजन में किया जाता है, northern region, eastern region, southern region, तो आपको वहां पे सिंपली टिक लगाना था नॉर्दर्न रीजन में किया जाता है, क्योंकि आपको पता है ये किस राज्य में किया जाता है, तो यूपी में किया जाता है, उत्तर प्रदेश में। जब उत्तर है तो उत्तर ही आंसर होगा, मतलब नॉर्थ ईस्ट का आंसर होगा। आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए, who among the following was the best known Chahamana ruler. दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सबसे प्रसिद्ध चाहमना शासक था? क्या वो पृथ्वीराज तृतीय था या फिर विगरा, विगराजा था, पृथ्वीराजवान या फिर वासुदेव? कौन था दोस्तों? चाहमना डायनेस्टी का सबसे फेमस राजा कौन था, ये आपसे पूछा गया है। ठीक है, जितने लोग कह रहे हैं सर पृथ्वीराज तृतीय, पृथ्वीराज तृतीय, उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए होगा करेक्ट आंसर। ठीक है, पृथ्वीराज, ये क्या हो गया, कुछ तो दिक्कत है, हैंग हो गया लगता है। जस्ट अ मिनट दोस्तों, ठीक है, लगता है इसको कुछ दुश्मनी उश्मनी हो गई अपन से। अच्छा, ओहो हो, चल गया, वाह वाह, बहुत बढ़िया। पृथ्वीराज तृतीय जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो। क्या होगा? पृथ्वीराज तृतीय। कभी कभी नाराज हो जाते हैं ना भाई, बहुत ज्यादा पढ़ाई कर रहे हो, बोलेगा कि भाई दिन भर पढ़ाई कर रहे हो, दिन भर पढ़ाई कर रहे हो, मुझे शांत होने का मौका ही नहीं दे रहे हो, कंटिन्यू क्लास कर रहे हो, तो वो भी गुस्सा हो जाता है, नाराज हो जाता है। ठीक है, चलिए पानी पिलाओ इसको। अरे पानी पिलाएंगे ना तो फिर ये कभी नहीं चलेगा, कभी नहीं चलेगा। इसको पता है क्या करना पड़ेगा, इसको थोड़ा सा ना ठंडा करना पड़ेगा। ठंडा कैसे करेगा, पानी से तो कर नहीं सकते, थोड़ा बंद करना पड़ेगा, वो करेंगे बाद में, थोड़ी देर बाद, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, इससे पहले कि ये रेस्ट ले हम थोड़ा सा आगे बढ़ लेते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, under which scheme lieutenant governor Manoj Sinha inaugurated Umeed market place in Jammu and Kashmir. किस योजना के तहत लेफ्टिनेंट गवर्नर जो थे मनोज सिन्हा ने जम्मू कश्मीर में उम्मीद मार्केट प्लेस का उद्घाटन किया है? चल गया वापस से, ठीक है। Stand up India scheme, Ujjwal scheme या फिर Avsar scheme of airport authority of India या फिर कुसुम स्कीम। जल्दी से बताइए कौन सा स्कीम था, सभी लोग बताएंगे। अवसर स्कीम, अवसर स्कीम कह रहे हैं, यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों अवसर स्कीम करेक्ट होगा। अच्छा दोस्तों सभी लोग कमेंट करके बताइए, अभी हाल ही में लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन बने हैं? सभी लोग बताएंगे दोस्तों। अभी 12 राज्यों के और एक केंद्र शासित प्रदेश के दोस्तों गवर्नर बदले गए थे और वो जो केंद्र शासित प्रदेश था वो था लद्दाख। तो फटाफट से बताइए, यहां पे बीडी मिश्रा जी, बीडी मिश्रा जी बिल्कुल दोस्तों, ब्रिगेडियर बीडी मिश्रा जी को बनाया गया है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। An early temple at Virat Gaon Uttar Pradesh was built about 1500 year ago was made up of. Uttar Pradesh के भीतर गांव में लगभग 1500 वर्ष पहले बनाया गया एक प्रारंभिक मंदिर डैश से बना था। किससे? वुड से, मड ब्रिक से, क्ले एंड थैच और बेक्ड ब्रिक से। किससे बना हुआ था? फटाफट से बताइए। यहां पे कह रहे सर सी ऑप्शन होना चाहिए, ओके ठीक है। तो दोस्तों जितने लोग यहां पर कह रहे सर सी, उनका गलत होगा। फोर्थ यहां पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, फोर्थ यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत बढ़िया, बेक्ड ब्रिक से बनाया गया था। किससे? बेक्ड ब्रिक से। और दोस्तों ये किसके द्वारा बनवाया गया था? अगर हम बात करते हैं तो ये मंदिर जो है किसके द्वारा बनवाया गया था? गुप्ता डायनेस्टी के द्वारा। किसके द्वारा?
गुप्ता डायनेस्टी के द्वारा बनवाया गया था। गुप्ता डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे? तो फाउंडर याद रखिएगा श्री गुप्त थे। कौन थे? श्री गुप्त थे, जिनके पुत्र का नाम था घटोत्कच। और आखिरी राजा कौन था? तो विष्णुगुप्त थे। कौन थे? विष्णुगुप्त जो थे आखिरी राजा थे, ये भी याद रख लेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। The right to freedom of religion is contained within the article of constitution of India. धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार भारत के संविधान के किन अनुच्छेदों में निहित है? Article 19 to article 22, article 29 to article 30, article 25 to article 28, article 14 से आर्टिकल 18। जल्दी से बताइए। ए, यहाँ पे कह रहे हैं सर होना चाहिए 25 टू 28, तो दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, कुछ लोग ए कह रहे हैं, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 3 करेक्ट होगा। अब देखिए अगर मैं बात करता हूं आर्टिकल 29 से 30 क्या है? कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट है। ये क्या है? कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट के अंतर्गत आता है, ठीक है। और अगर मैं बात करता हूं राइट टू फ्रीडम आर्टिकल 19 में है, राइट टू फ्रीडम 19 में है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं 14 से 18 तो ये राइट टू इक्वालिटी के अंतर्गत आता है। हमसे क्या पूछा था? रिलीजन के लिए, तो वो 25 से 28 हो जाएगा, ठीक है। अगला question, the first match of IPL 2022 was played in dash. IPL 2022 का पहला मैच जो है डैश में खेला गया था। बेंगलुरु, मुंबई, कोलकाता और लखनऊ। फटाफट से बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा, फटाफट से बताएंगे सभी लोग। मुंबई, मुंबई, तो दोस्तों करेक्ट आंसर यहां क्या हो जाएगा? मुंबई करेक्ट आंसर होगा। अगर यही फाइनल मैच पूछ लेता, फाइनल मैच कहां पर हुआ था, ठीक है, फाइनल मैच, तो फाइनल मैच जो हुआ था वो हुआ था मोदी स्टेडियम में। कहां पे? मोदी स्टेडियम। और मोदी स्टेडियम भारत का सबसे बड़ा स्टेडियम जो कि अहमदाबाद में मौजूद है। कहां पे? अहमदाबाद गुजरात में मौजूद है। अच्छा, बड़ा स्टेडियम मतलब दोस्तों इसमें 1,20,000 लोग एक साथ बैठ सकते हैं, ठीक है। फाइनल मैच जीता किसने था? गुजरात टाइटन ने जीता था। किसने? गुजरात टाइटन ने जीता था। और रनर अप कौन था? तो रनर अप आपको याद रखना है राजस्थान रॉयल्स। कौन था? राजस्थान रॉयल्स जो था वो रनर अप था इसका, ठीक है। चले आगे, वेरी गुड, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। Very good, heart broken, Ashish, Roshni, Praveen, Jhansi. चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, identify a protein digesting enzyme. Protein पाचक एंजाइम की पहचान कीजिए। लाइपेस, अमाइलेस, कोलेजन और पेप्सिन। फटाफट से बताइए दोस्तों प्रोटीन का पाचन कौन सा एंजाइम करता है, सभी लोग बताएंगे। और दोस्तों आपके एसएससी सीएचएसएल में भी दोस्तों खेल से क्वेश्चन पूछा गया था, आज पूछा गया था कि पहला जो फीफा मैच है वो किसके किसके बीच में हुआ था, तो मतलब कुछ भी पूछा जा सकता है खेल से भाई, ठीक है। पेप्सिन, पेप्सिन, तो यहां पे करेक्ट आंसर होगा पेप्सिन, ठीक है। देखिए माउथ में एंजाइम मौजूद होता है, वो कौन सा होता है? अमाइलेज होता है, ठीक है, अमाइलेज। और अगर हम बात करते हैं टाइलिन, ठीक है, ये किसका पाचन करते हैं? कार्बोहाइड्रेट और स्टार्च का। स्टोमक में तीन एंजाइम मौजूद होते हैं, पेप्सिन, रेनिन और ट्रिप्सिन, ये तीनों एंजाइम जो है दोस्तों पाचन करते हैं प्रोटीन का। और स्मॉल इंटेस्टाइन में एक दोस्तों होता है, ठीक है, स्मॉल इंटेस्टाइन में, स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या मौजूद होता है? लाइपेज। और लाइपेज क्या करता है? वहां पर फैट का पाचन करता है, ठीक है, वसा का पाचन करता है। अगला question, Uh, who among the following was the winner of the National Film Award in 2002 for his choreography in the Hindi movie Lagaan? दोस्तों हिंदी फिल्म लगान में अपनी कोरियोग्राफी के लिए 2002 में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार के विजेता कौन थे? अहमद खान, राजू खान, दिनेश कुमार और शियामक दावर। कौन थे दोस्तों? ठीक है, यहां पे बहुत बढ़िया, यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा B option, Raju Khan is the correct answer. अच्छा दोस्तों, अभी ऑस्कर हाल ही में मिला, आपको पता है ना, ऑस्कर मिला करंट में दोस्तों, ऑस्कर अभी दोस्तों न्यूज में है, ठीक है। इसको हम लोग क्या कहते हैं? एकेडमी अवार्ड भी कहते हैं। क्या कहते हैं? एकेडमी अवार्ड भी कहते हैं, ठीक है। अच्छा, कौन से नंबर का था? तो नाइन्टी फिफ्थ नंबर का था। यहां पर अगर आपसे पूछा जाएगा कि बेस्ट पिक्चर कौन सी थी, तो everything everywhere all at once, ठीक है, याद रखिएगा। कौन सी बेस्ट पिक्चर की अगर मैं बात करता हूं तो बेस्ट पिक्चर थी everything everywhere all at once, ठीक है, ये याद रखेंगे। बेस्ट एक्ट्रेस कौन थी? मिशेल योहो। क्या थी? मिशेल योहो, ठीक है, यह भी याद रखेंगे। किस मूवी के लिए मिला था? Everything everywhere all at once के लिए इनको मिला था, ठीक है, everything everywhere all at once, ठीक है। अच्छा, बेस्ट एक्टर कौन थे दोस्तों? ये आप लोग कमेंट करके बताएंगे। उनको दोस्तों the whale movie, the whale movie के लिए दिया गया था, ठीक है। चले आगे। सर हिस्ट्री का निचोड़ करो ताकि एमटीएस वालों को हेल्प हो सके। बिल्कुल मास्टरपीस, यहाँ पे हम लोग एमटीएस के लिए बिल्कुल क्लासेस करेंगे, ठीक है। आपके लिए वीकेंड में दोस्तों मैराथन करी जाएंगी, डोंट वरी, उसके लिए सारी क्लासेस प्लान्ड हैं, ठीक है। चलिए यहां पर अगले क्वेश्चन बढ़े। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा दोस्तों, SI unit of electric charges, विद्युत आवेश का एसआई इकाई क्या है? कूलम है, वाट है, न्यूटन है या जूल है? फटाफट से बताते हुए चलिए दोस्तों। एसआई यूनिट ऑफ आपसे पूछा गया इलेक्ट्रिक चार्ज। हाँ very good Gaurav, Brendan Fraser को दिया गया है, लेकिन आपको होमवर्क दिया गया था वो, ठीक है। कूलम, कूलम करेक्ट आंसर होगा। वॉट किसकी यूनिट है दोस्तों? पावर की यूनिट है। न्यूटन किसकी है दोस्तों? फोर्स की यूनिट है। और जूल किसकी यूनिट है? एनर्जी की यूनिट है, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। अगला question, in India initially H Y V P was implemented in about how much area? Bharat में प्रारंभ में एच वाई वी पी को लगभग कितने क्षेत्र में लागू किया गया था? पांच मिलियन हेक्टेयर, तीन मिलियन, चार मिलियन और दो मिलियन हेक्टेयर। जल्दी से बताइए फटाफट से, सभी लोग यहां पे कमेंट करके बताएंगे करेक्ट आंसर क्या होगा।
ठीक है, अभी दोस्तों यहाँ पे अभी तक किसी का नहीं है, पांच मिलियन पांच मिलियन कह रहे हैं। अब यहाँ पे कुछ लोग स्किप भी करना चाह रहे हैं, मैं आपको बता दूं यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। अब देखिए एच वाई वी पी है क्या? हाई यील्डिंग वैरायटी प्रोग्राम। क्या है ये? हाई यील्डिंग वैरायटी प्रोग्राम इसका फुल फॉर्म है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, हाई यील्डिंग वैरायटी प्रोग्राम। अगला क्वेश्चन आपके लिए, in which of the following year was the first train run in India? निम्नलिखित में से दोस्तों किस वर्ष में जो है भारत की पहली बार रेलगाड़ी चली थी? अठारह सौ तिरपन, चौवन, बावन और पचपन। कब चली थी? फटाफट से दोस्तों, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है कि पहली जो रेल चली थी वो भारत कौन सी चली थी? अठारह सौ तिरपन, very good Praveen Saubhagya, very good. किसके समय में चली थी? तो डलहौजी के समय में। किसके समय में? डलहौजी के समय में चली थी। कहां से कहां तक? बॉम्बे टू थाने। कितने किलोमीटर? चौंतीस किलोमीटर। ठीक है, कितने कैरेजेस थे? चौदह कैरेजेस लगे हुए थे इसमें। ठीक है, और कितने पैसेंजर थे? चार सौ पैसेंजर थे, ये भी आपको याद रखना है। कितना टाइम लग गया था? एक घंटा पंद्रह मिनट इस सफर करने में लगा था। तीन इंजन लगे थे, कौन कौन से? साहिब, सिंध और सुल्तान, तीन इंजन लगे थे, ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। अगला question, identify an example of di sorry diploblastic animal. द्विगुणित प्राणी के दोस्तों एक उदाहरण को पहचाने। क्या वो प्लेटीहेलमिन्थेसिस है, यहाँ पे अरेक्निड्स है, कॉर्डेट्स है या फिर कोलेंट्रेट्स है? फटाफट से बताइए, करेक्ट आंसर क्या होगा? यहां पे कह रहे सर होना चाहिए डी ऑप्शन, डी ऑप्शन, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? कोलेंट्रेट्स करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे बढ़े। अगला क्वेश्चन दोस्तों, यहां पर ये क्वेश्चन होमवर्क रहेगा, ठीक है, सभी लोग कमेंट बॉक्स में आंसर करेंगे। ठीक है, ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हमने मिक्स क्वेश्चन किए हैं फॉर SSC CGL. और दोस्तों ये डेली क्लास होगी मंडे टू फ्राइडे, ठीक है, ध्यान रखिए मंडे टू फ्राइडे होगी, शाम को चार से पांच बजे होगा। और इस क्लास की पीडीएफ कहां पर मिलेगी? इस क्लास की पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पे। ठीक है, चलिए सिंपली आपको क्या करना है, टेलीग्राम पे जाना है और टेलीग्राम पे जाने के बाद आपको सिर्फ सर्च करना है at the rate Gaurav sir Testbook. क्या सर्च करना है? At the rate Gaurav sir Testbook search करना है। वहां पे पीडीएफ मिल जाती है, यूट्यूब सेशन के अपडेट, Quizzes होते हैं, क्यूआर को स्कैन करके जुड़ सकते हो या डायरेक्टली सर्च कर सकते हो गौरव मौर्य सर टेस्टबुक। ठीक है, चलिए मैं आपके लिए दोस्तों यहां पर लिंक भी शेयर कर देता हूं। ठीक है, ये रही लिंक दोस्तों आप लोगों के लिए, आप इससे दोस्तों डायरेक्टली क्या कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं। और ये लिंक जो है आपको दोस्तों कहां पर मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और यहाँ ठीक है, चलिए, अगर दोस्तों यहां पर अगर मैं बात करता हूं एमटीएस की क्लास दोस्तों आपकी ऑलरेडी चल रही है, एमटीएस की क्लास दोस्तों आपकी ऑलरेडी चल रही है, मॉर्निंग में शायद एमटीएस चलती है, दिव्या मैम लेती है, उसमें भी आप जुड़ सकते हो। और हम लोग वीकेंड में भी एमटीएस के करेंगे, डोंट वरी, ठीक है, एमटीएस को छोड़ने वाले नहीं है। और दोस्तों यूट्यूब पे जाना है, यूट्यूब पे जाने के बाद टेस्टबुक सुपर कोचिंग चैनल पे चले आएंगे। किस पे? टेस्टबुक सुपर कोचिंग चैनल पे चलते हैं। चलिए टेस्टबुक सुपर कोचिंग चैनल पे, उस पे जाने के बाद आपको देखिए लाइव क्लास जो चल रही है ना, इसी लाइव क्लास पे चलते हैं। और सबसे पहले जिन्होंने लाइक नहीं किया फटाफट से क्या करेंगे, लाइक करेंगे, ठीक है, और शेयर कर देंगे। और जैसे ही आप इस दोस्तों ओपन करोगे डिस्क्रिप्शन को, आपको यहाँ पर देखिए लिंक मिल जाएगी, एसएससी सुपर कोचिंग लिंक, इसको क्लिक करिए, ये डायरेक्टली आपको उस पेज पे ले जाएगा जहां पर आपको सारी डिटेल मिलती है, ठीक है। आप दोस्तों यहाँ पे सिंपली क्या कर सकते हैं, नीचे की तरफ आएंगे, देखिए पूरी डिटेल कोर्स की आपको मिल जाएगी, कोर्स भी आप चेक कर सकते हो, ठीक है, ये सारे कोर्सेज हैं आप लोगों के लिए। और यहाँ पर आने के बाद आपको देखिए कौन सा प्लान लेना है, 24 महीने का, 6 महीने का, 12 महीने का, सब पैक दोस्तों प्लान है। मान लीजिए 727 जो प्लान है इसको ले रहे हैं, 8 महीने का प्लान, तो सिर्फ आपको क्या करना है, कूपन कोड अप्लाई करना है। क्या कूपन कोड है? G A U R A V M, Gaurav M. जैसे आप इसको अप्लाई करोगे तो दोस्तों जो 727 का था वो 675 का हो गया और आप यहां पर तैयारी भी कर पाओगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इस सेशन को यहीं पे करेंगे समाप्त। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो फटाफट से कर लीजिए और बेल आइकन बटन को दबा लीजिए जिससे नोटिफिकेशन आपको अप टू डेट मिल जाए। फिर मिलेंगे दोस्तों एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ, तो जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ अगले सेशन में। तब तक के लिए रखिएगा अपना ख्याल, अपनों का ख्याल और पढ़ाई करते रहेगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।